नमस्कार में भार्किष्री बिस्यन नियूस के बिजनिस समाचार भी आप सबी का स्वाकत है खबरों के और बढ़ने से पहले आईए डालते एक नजर आज की सुख्यों पर बात ये शेयर बाजार में इस चुकरवार को भारतिय रेलवे की एक और कमपरी रेलटेल लिस्ट हो गई है एन इसी पर इश्यू प्राइज 94 रुपे प्रती शेयर के मुकाबले 109 रुपे प्रती लिस्टिक हुई है फिलाल रेलटेल का शेयर 20% की तेजी के साथ 113 रुपे पर ट्रेड कर रहा है याने जिन लोगों को रेलटेल का आईपयों मिला होगा उन्हें करेज 16% का लिस्टिक गेर मिला है रेल टेल का इश्यू 42 गुना से जादा सब्सक्राइब हुआ था, इसमें रेटेल इंडिविचल इन्विस्टर्स का हिस्सा 16 गुना से जादा सब्सक्राइब हुआ था, जबकि कॉलिफाइड इंस्टिटुशनल बायर्स की कैटुगरी 65.14 गुना सब्सक्राइब हुई थी, जबकि गेल संस्ताकर्ट निवेशकों का हिस्सा 13.25 गुना सब्सक्राइब वा था डिल्टेल ने 14 एंकर इन्वेस्टर से 244 करोट उपे चुटा है डिल्टेल की IPO का प्राइस बैंड 93 से 94 रुपे प्रती शेहर रखा गया था 810 करोट रुपे का ये IPO 16 फरवरी से 18 फरवरी के पीच सब्सक्रिप्चन के लिए खोला क्या था इस इशू के जरिये सरकानी अपनी 27.16 परसेंट हिस्सेदारी बीची है के इंदर सरकानी OTT, News Portal और सोशल मीडिया के लिए गाइड लाइन्स का एलान कर दिया है के इंदरियो मंत्री रवीष शंकर प्रसाद और प्रकाश ज़एगकर ने इन गाइड लाइन्स के बारे भी जानकारी थी रवीष शंकर प्रसाद ने कहा कि भारत में व्यापर करने के लिए सोशल मीडिया का स्वाकत है लेकिन सोचल मीडिया में ऐसे से प्रिसंटेशन आ रहे है जो किसे भी तरा से सब्सक्राइन नहीं कहे जा सकते हैं ऐसी शिकायती हमारी पांस बहुत आए थी रवी शंकर नहीं कहा कि सोचल मीडिया यूजर्स की समस्या के लिए पूरं होना चाह्ये सोचल मीडिया का इस्तिमाल नफरत पैनाने के लिए किया जा रहा है सोचल मीडिया का इस्तिमाल आतिकी भी करे है सोचल मीडिया की गरत इस्तिमाल की कई सालों से शिकायत यारी है फेक नियूस की ये हालते कि कई नियूस चानल को फैक्ट चेक सेल बनाना होगा सोशल मीडिया के लिए नए नियम इस प्रका है। नई गाईटाइस की मताबिक सोशल मीडिया को एक शिकार सिल बनाना होगा। कोई कंटेंट हटाने से पहले उसका कारण बताना ज़रूरी होगा। शिकार करने पर आपती चनक पोस को 24 गंटे भी हटाना होगा। हर मैदे शिकार पर कारिवाय की चांकरी देन होगी। सोशल मेडिया के ये नियम तीम महिने के अंदर लागों होगी। चिप कंप्लाइट ओफिसर की नियुति करनी होगी। जोकि नियमो के कंप्लाइट को लेक प्राइब करने होगी सबसे पहले पोस्ट दालने वाले की जानकारी देनी होगी रवी शंकर प्रसाद ने कहा कि क्यापिटल हिल हिंसा का विरोध हुआ तो लाग के लिए की हिंसा का भी विरोध होना चाहिए सोशल मीडिया इसमें डबल स्टैडर्ड नहीं अपना सकती सोशल मीडिया के साथ साथ OTT प्लाटफॉर्म के लिए भी गाइडलांस केंधी मंत्री प्रकास जावड़े करने चारेगी उन्होंने कहा कि मीडिया के हर प्लाटफॉर्म के लिए नियम जारूरी है उन्होंने बताया कि OTT कंपनियों से कहा क्या था कि वो न्यूस मीडिया की तरह एक सिल्फ रेगुलेशन बनाए लेकिन वो ऐसा नहीं कर सके। जाओडे करनी कहां कि मीडिया की आज़ादी लोग तंत्र के आत्मा है। फिल्मों के लिए एक सिंसर पूर होता है लेकिन OTT के लिए ऐसा कोई मेकैनिजम नहीं है। इसलिए एक मेकैनिजम तयार होना चाहिए। इवेशन सेक्टर धीरी धीरी ट्रैक पर आ रहा है एर पैसेंजर की संख्या में लगातार इजाप हो रहा है हाला कि अभी भी फेयर बैंट लागू है यह 31 मार्च तक लागू रहेगा। और जल्ब बिना चेकिन बैक की हवाई या ट्रॉक करने पर टिकेट के लिए कम की मत चुकाने होगी। इससे ट्रैक फ्लाइट के लिए लागू क्या जाएगा। एक हवाई यात्री 7 किलो तक कैबिन बैक अपने साथ क्यारी करता है। कुरोनाकाल से पहले भी एर्राइन के तरफ से लाइट फ्यर्स का आप्शन दिया चारा था। जिसे फिर से लागू करने की तयारी है। पुर्व में इस सिस्टम के तहद हवाई किराय में अधिक तम 200 रुपए तक की छुट मिलती थी। अगर कोई याकी इस फिकल का चहर कर टिकित लेता था और इन चेकिंट बैक के साथ एयरपट पॉष्टा था तो 15 किलो तक की बैक के लिए उसे 200 रुपए अलग से चुकाने होगी थी। साधर्म परिस्ति में डॉमिस्टिक फ्लाइट की याकी को 7 किलो का कैबिन बैक और 21 किलो की लगेज पैक की अनुबती होगी है। इसके लिए उसे सामन्न किराया चुकाना होगा है। परना के बाद जब डॉमिस्टिक एयर सर्विस के शुरुआत हुई थी। तब याथा में लगने पाले समय के आधार पर पुरे देश के रूप को 7 कैटेगरिस में बाता क्या था। हर कैटेगरिस के लिए मिनिमम और मैक्सिमम किराया फिफ्ट या था। एविएशन के मिनिस्ट्री ने इसे के मिनिमम किराया को 10 फिफ्ट और मैक्सिमम किराया को 30 फिफ्ट पढ़ाने का फैसला किया है। पराने नियम के मताबिक डिल्ली मुबई रूट पर मिनिमम किराया 3,500 रुपे और मैक्सिमम किराया 10,000 रुपे था। अब यहाँ 3,900 रुपे और 13,000 रुपे हो गया है पहले कैटी किरी 40 मिनिट तक की हवा यात्रा का है अब इसका प्राइज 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 प्राइ प्राइस पैंड फांच पांच हजार से दोसो दस मिनित की है। इसके लिए प्राइस पैंड एक ओर बड़ा चटका साफित हो सकता है। दूद की केम्तों में बड़ोतरी होने की संभाना है। दूद उत्पादों को ने मांग की है कि दूद की दाम 55 रुपे लिटर तक बढ़ाती जाए। क्योंकि महंगे पेटोल डिजल की वज़ा से उनके आर्तिक हालात खराब होके है। बड़ोतरी की दूद उत्पादों को ने पिशले साथ भी दूद के दाम बढ़ाने की मांग की थी। लेकिन कोरोना वाइरस की वज़ा से दूद के दाम नहीं बढ़ाये गए थे। यही वज़ा है कि दूद उत्पादकों को आज भी उतने रुपे में दूद पेचना पढ़ रहा है जितने में वो दो साथ पहले पेचने थे। बता दे कि मध्यप्रदेश के रतलाम जिले में 42-43 रुपे प्रति लिटर मिल रहा है अब इसकी कीमत 12 रुपे बढ़ा कर 55 रुपे प्रति लिटर करती जाएगी एक मार्ट से अल लागों हो जाएगा। वस्तुव सेवा कर JST की खामयों को दुर कर सरर बनाने को लेकर 26 फरवरी 2021 यानि आज देश पर के व्यापरी ने भारत बन का ऐलान किया है। पहले ही व्यापरी की एकता दूट गई है। दूरी बना कर रखनी चाहिए। ताम ने पता है कि उसने 22 परवरी 2021 दोसो जिलादी कारी के जरिये प्यम नरिंद्र मोटी को JST में सुधार का आपरतिया है। खबरे समावत करने से पहले आई डालते एक नसर आज के सुर्खियों पर। OTT और सोशल मेडिया प्लाटपॉंग के लिए नई गाइड आज़ जारी। बेहत सक्त हुए इंडिया। और रेल्टेल को मिली ठीक टाउग प्रीमियम पर लिस्टिंग। दिविशकों को एक लॉट पर 2300 का मुनाफा। बिजनेस समाचार में फिला लिता ही। ऐसे अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहे बेसे न्यूज। नमस्कार।